तो <clears throat> तो जैसा कि मैंने बताया कि कुछ भी एंजाइम है जिसको काम करने के लिए प्रोस्थेटिक ग्रुप की जरूरत है, और as you can see here that it is it has given plus two ions, यानी कि कोई भी जो M G two plus Z N two plus type के जो एलिमेंट्स होते हैं उनकी जरूरत पड़ती है। कौन से एलिमेंट की जरूरत पड़ती है आगे देखेंगे हम लोग ये क्या है। The palm domain also binds to the two divalent metal ions and these metal ions are crucial for the DNA polymerization activity. जिसके बारे में मैंने बताया कि जो OH ग्रुप होता है न्यूक्लियोफिलिक अटैक में ये ऑलरेडी इस पे निगेटिव चार्ज आ जाता है, और जो फॉस्फेट ग्रुप के साथ जो ऑक्सीजन होता है उस पे भी निगेटिव चार्ज होता है। हालाँकि आपका जो फॉस्फेट ग्रुप के साथ अटैचमेंट है that is containing another element या आयन जिस पे निगेटिव चार्ज है, हालाँकि वो बॉन्ड उसको फॉस्फेट के साथ बनाना है, लेकिन कहीं ना कहीं because of presence of these two negative charges कहीं ना कहीं ये तो, आ, अपने आप को रिपल्सन कर रहे होंगे, यस और नो?
Yes sir.
Yes sir.
यानी कि थ्री प्राइम ओ एच का जो three prime O minus nucleophilic attack के समय में ये निगेटिव चार्ज हो जाते हैं, और फाइव प्राइम फॉस्फेट जो है उस पे भी आपके ऑक्सीजन है जिस पे निगेटिव चार्ज है, और इस फॉस्फेट और ऑक्सीजन के बीच में बॉन्ड बनना है, लेकिन इसका निगेटिव और इसका निगेटिव, दो ऑक्सीजन जिस पे निगेटिव चार्ज है वो कहीं ना कहीं रिपल्सन करने की कोशिश करते हैं, यस और नो? ठीक है, तो इस एंजाइम के कैटलिसिस में ये मेन प्रॉब्लम होता है, मैं हिंदी में और इंग्लिश में करके बताता हूँ।
Yes sir.
The main problem that arises, the main problem that arises during the polymerization of nucleotide is because of the nucleophilic attack, the phosphodiester bond has to be formed. But because of negative charge on the oxygen of 3' OH and the oxygen of 5' phosphate, it causes the repulsion between these two moieties. और ये जो रिपल्सन होता है, it does not allow the phosphate to come closer to the oxygen for the nucleophilic attack. Nucleophilic attack के बारे में आपने पढ़ा होगा कि दोनों न्यूक्लियोफाइल्स को नजदीक आना पड़ता है तभी जाकर के न्यूक्लियोफिलिक अटैक होता है, वो बहुत डिस्टेंस से बॉन्ड नहीं बना सकते हैं। तो इन, आ, हिंदी में फिर कि कोई भी जो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनना होता है उस वक्त में जो ऑक्सीजन और फॉस्फेट है, यानी थ्री प्राइम ओ एच का ऑक्सीजन और फाइव प्राइम फॉस्फेट का जो ऑक्सीजन है, दोनों पे ही निगेटिव चार्जेस होते हैं, जो एक रिपल्सन कॉज कर सकता है। और पॉलीमराइजेशन के लिए जो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड जो होते हैं, पी डी बी लिखे, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनाना है, वो रिपल्सन होने के चलते नहीं बन रहे होते हैं। इसी एंजाइम में, ये जो एंजाइम आपको दिख रहा है ग्रीन कलर का, इसी एंजाइम में एक आपके पास मेटल आयन बाउंडिंग कैपेसिटी होती है, जो क्या करते हैं कि जो अल्फा, बीटा और गामा फॉस्फेट्स होते हैं उसमें अल्फा और बीटा फॉस्फेट्स के ऑक्सीजन मॉइटीज को अपने से बाइंड कर लेते हैं।
समझ में आएगा? क्योंकि क्योंकि इस ऑक्सीजन को तो बॉन्ड बनाना नहीं है, हाँ या ना?
Yes sir.
ठीक है, तो ये जो मेटल आयंस हैं वो क्या करते हैं, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के साथ में बॉन्ड बनाते हैं, टेम्पोररी बॉन्ड, ताकि इसके निगेटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज किया जा सके। समझ में आएगा?
Yes.
ठीक है।
Yes sir.
<clears throat> सारे बच्चे ऑनलाइन हो या सब बच्चे ऐसे ही बस साइन इन करके बैठे हुए हैं?
सर हैं।
Sir है।
सर हैं।
ओके ओके, ठीक है, मैं थोड़ा सा इस क्लास के बाद में फिर थोड़ा सा बात कर लूँगा आप लोगों से। तो ये जो निगेटिव चार्जेस हैं, निगेटिव चार्जेस हैं, वो क्या करते हैं कि इस फॉस्फेट को ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बनाना है, तो वो जो ऑक्सीजन जिसमें प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है, वो उस आयंस क्या करते हैं कि उस ऑक्सीजन को मास्किंग करने का काम करते हैं। मास्किंग करने से इसका निगेटिव चार्ज जो होता है वो मास्क हो गया। अब ये जो है किसी तरह का रिपल्सन नहीं होगा, हाँ या ना? हाँ या ना?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, तो ये जो मेटल आयंस है, आपसे ये सब सवाल एंट्रेंस में पूछा जाता है। What is the function of these two metal ions binding, working as a cofactor for, cofactor for your DNA polymerase enzyme? उनका काम क्या होता है? उसमें ऑप्शन ये होता है फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड के समय में वो न्यूक्लियोटाइड को अटैचमेंट में हेल्प कर रहे होते हैं, वो मास्क करने का काम करते हैं निगेटिव चार्जेस का, ताकि वो न्यूक्लियोफिलिक अटैक को प्रोसीड कर सके। और इस तरह के ऑप्शंस आपको दिए जाते हैं that you have to mark on the option that it is its main function is to mask the negative charge on the phosphate group of upcoming nucleotide so that कि nucleophilic attack can take place. तो ये ऑप्शंस हैं। तो इसमें जो आपके आयंस हैं उनका काम होता है अपकमिंग न्यूक्लियोटाइड के फॉस्फेट के ऊपर के निगेटिव चार्ज को मास्क किया जाए, ताकि ये ऑक्सीजन जो है वो न्यूक्लियोफिलिक अटैक करके इस फॉस्फेट के साथ बॉन्ड बनाए और इसको रिमूव कर देने का काम करे। Is it clear और not everyone?
Yes.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay okay okay. Now <clears throat> you can see here that how it works for how it works for uh, the polymerase activity. हम लोग आगे चलते हैं। सो, सबसे पहला जरूरत है, ये भी सीक्वेंस में याद रखिएगा कि फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड और हाइड्रोजन बॉन्ड, किसी भी पॉलीमराइजेशन में दो तरह के बॉन्ड बनते हैं, नाइट्रोजनस बेस के बीच में और थ्री प्राइम और फाइव प्राइम के बीच में। यस और नो?
Yes, sir.
Yes sir.
ठीक है। So what should be the sequence?
Yes sir.
पहले क्या फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनना चाहिए और तब नाइट्रोजनस बेस होना चाहिए, या पहले नाइट्रोजनस बेस होना चाहिए और तब फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनना चाहिए?
कौन सा सीक्वेंस पहले होना चाहिए?
पहले फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनना चाहिए।
एकदम सही। आपका जवाब सही नहीं है, लेकिन तुमने कोशिश की, इसके लिए मैं सही बोल रहा हूँ। एक्चुअली क्या होता है कि फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनने में बहुत सारा अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज हो जाता है। मान लो अगर फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड पहले बन गया तो यहाँ शुगर और शुगर के बीच का तो कोई इंटरेक्शन नहीं है। फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड पहले बन गया और बाद में नाइट्रोजनस बेस, यानी यहाँ एडेनिन के जगह यहाँ पे थायमिन के जगह पे साइटोसिन है अगर, तो एडेनिन और साइटोसिन के बीच में तो कोई बॉन्ड नहीं होगा। सॉरी सॉरी मैंने गलत जगह पे ड्रॉ कर दिया। ठीक है, एडेनिन है और थायमिन है, मान लो यहाँ पे गुआनिन है, तो गुआनिन और थायमिन के बीच तो बेस पेयरिंग नहीं होना चाहिए, हाँ या ना? G does not base pair with thymine, yes और नो?
Yes sir.
ठीक है, चलो मैं म्यूट ऑल कर देता हूँ और मैं आप लोगों को पार्टिसिपेट करने वाला भी बंद कर देता हूँ।
Yes sir.
Now I will deliver the lecture, और अगर आपको कोई डाउट होगा तो मेरे से पूछ लीजिएगा। तो अगर यहाँ पे गुआनिन है और फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड पहले फॉर्म कर गया हुआ है और थायमीन और गुआनिन के बीच का बेस पेयर नहीं हो रहा है, तो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड में मैंने बताया था कि डेल्टा जी निगेटिव होता है और बहुत ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी जो होता है वो रिलीज हो रहा होता है। सो इन दैट केस कि अगर फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड पहले बना और तब पता चलता है कि नाइट्रोजनस बेस गलत है, तो इस फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को वापस से तोड़ने की जरूरत पड़ेगी, यानी कि ये डेल्टा जी वापस से देना पड़ेगा ताकि बॉन्ड को तोड़ के हटाया जा सके। इसीलिए जो दो क्वेश्चन मैंने पूछा था उसके सीक्वेंस में उसमें टेक्निकल इशू था, यानी कि सबसे पहले करेक्ट नाइट्रोजनस बेस को आपस में जोड़ना होता है। Once it has been confirmed that कि ये करेक्ट बेस पेयरिंग हुआ है, तभी जाकर के फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड का सिंथेसिस होता है। अगर करेक्ट बेस पेयरिंग नहीं हो रहा है तो ना सिर्फ फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड का सिंथेसिस नहीं होगा, बल्कि इसका ओरिएंटेशन भी चेंज होता है। जो आने वाले स्लाइड में इसका एनिमेशन आपको दिखाई देगा कि अगर ये बेस पेयरिंग करेक्ट नहीं हो रहा है तो ये भी अवे मूव कर जाते हैं और ये बहुत आसानी से न्यूक्लियोफिलिक अटैक के लिए नजदीक नहीं आ पाते हैं। तो what is the sequence of bond formation between hydrogen bond and phosphodiester bond? First, the hydrogen bond will be formed between the two nitrogenous base. Once it has been confirmed between the two nitrogenous bases that कि it has formed between the two correct nitrogenous base, जैसे एडेनिन, थायमिन, प्यूरिन और पायरिमिडिन का प्रॉपर बॉन्डिंग हुआ है, then only the DNA polymerization will proceed in the direction of formation of phosphodiester bond. तो पहले नाइट्रोजनस बेस के बीच में होगा और तब सेकंड में फॉस्फो डाइस्टर डाइस्टर बॉन्ड बनते हैं। यहाँ पे मेरे ख्याल से आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। So once correct base pairing, यही चीज नीचे लिखा हुआ है कि once correct base pair is formed between the incoming dNTP and the template, the finger domain moves in close, uh, moves to enclose the dNTP and conformational change bring the divalent metal ion into the correct position to function. तो ये एक फिंगर डोमेन जो होते हैं, जो आपने crab, crab claw like structure को आपने पिछले वाले में देखा था कि वो हाथ या थंब और फिंगर्स के जैसे दिखते हैं, तो जो फिंगर डोमेन है ये जो ऐसे आपको दिखाई दे रहा था, यह फिंगर डोमेन क्या करते हैं कि नजदीक लाने का काम करते हैं। इससे मेटल आयंस थोड़े और नजदीक आ जाते हैं, जो एक्चुअल फंक्शन है उसका वो परफॉर्म करने के लिए, to mask the negatively charged oxygen molecules. तो यहाँ से आपका है कि मैंने इस स्लाइड का मेरा फर्स्ट प्रायोरिटी था ये समझाना कि दोनों में नाइट्रोजनस बेसेस पहले बनते हैं या फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। तो सवाल का जवाब है कि पहले नाइट्रोजनस बेस बनता है, तब फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड के लिए प्रोसीड करते हैं। प्रोसीड करने में मेटल आयंस जो होते हैं they will come close to the negatively charge phosphates, और तब फिर उसके आगे में वो काम स्टार्ट करते हैं। बढ़ते हैं हम लोग अगले वाले स्लाइड पे, आगे देखते हैं कि क्या हो रहा है। चूँकि मैंने इसको पहले ही ये कर दिया था। Now you can see that कि finger domains has come close to, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये फिंगर डोमेन है, ठीक है। Finger domain move to enclose the base pair dNTP, और जैसे ही आपने ये किया तो डीएनटीपी जो है इनके बीच का डिस्टेंस जो है वो थोड़ा सा चेंज हो चुका हुआ है। Now what will happen? The conformational change bring the dNTP and primer into a correct orientation with the metal ions. तो ये करेक्ट ओरिएंटेशन में आ गए हैं। करेक्ट ओरिएंटेशन का मतलब है the nucleophiles have come very close to each other. At the same time the metals ion, metal ions have come very close to the negatively charged oxygen molecule so that they can mask it. अगर किसी को कोई दिक्कत होगा बच्चे बीच में तो आप ये कर लेना, मतलब फिर raise your hands so that I can <clears throat> take the questions. आगे आगे बढ़ते हैं एनिमेशंस को प्रोसीड करते हुए। <clears throat> The metal ion A helps to, uh, deprotonate 3 prime OH. मैंने मास्किंग वाला बात बताया था। तो सबसे पहले मेटल आयन जो होते हैं वो डीप्रोटोनेट करने का काम करते हैं, जो यहाँ से ऑक्सीजन से ये ऑक्सी एनायन का क्रिएशन करते हैं। तो फर्स्ट मेटल आयन, मैंने गलत बता दिया पिछले वाले इसमें, तो फर्स्ट मेटल आयन मास्किंग का काम नहीं करेगा बल्कि वो डीप्रोटोनेशन का काम करते हैं, थ्री प्राइम ओएच से हाइड्रोजन को हटा देने का काम करते हैं।
और three prime hydroxyl primer. The metal ion A helps in the deprotonate to deprotonate the three prime hydroxyl of primer, producing an oxyanion to attack the phosphate of the incoming DNTP. तो फर्स्ट मेटल का काम होता है थ्री प्राइम OH को कन्वर्ट करना थ्री प्राइम ओ माइनस में, और ताकि वो अपकमिंग जो भी फॉस्फेट्स होते हैं, सॉरी अपकमिंग जो भी फॉस्फेट्स होते हैं वो उसको हटा देने का काम, न्यूक्लियोफिलिक अटैक के लिए वो रेडी हो जाते हैं। Now the metal ion B coordinate in negative charge of the beta and gamma phosphates. तो वो बीटा और गामा फॉस्फेट्स के बीच में कोऑर्डिनेट करने का काम करते हैं एंड, एंड एक second, and stabilize the pyrophosphate leaving groups. Lysine and arginine residues on the finger domain also help in the stabilizing the pyrophosphates and through stacking interactions. मैं इसको जरा सा डिलीट कर दे रहा हूँ, कुछ लिखा हुआ जो है उसके चलते। तो जो सेकेंड आयंस होते हैं उनका मेन काम होता है, सेकेंड आयन का मेन काम होता है वो बीटा और गामा फॉस्फेट्स, बीटा और गामा फॉस्फेट के निगेटिव आयंस को कोऑर्डिनेट करने का काम करता है, ठीक है, and stabilizes the pyrophosphates leaving group. तो ये क्या करते हैं कि यहाँ से टूट जाने के बाद ये जो पायरोफॉस्फेट्स हैं, टू इनऑर्गेनिक या two pyrophosphate P dot dash P अगर आप लिखिएगा, जिसमें बीटा और गामा है, तो ये सिंपली यहाँ से रिमूव नहीं हो जाए, ये क्या करते हैं, मेटल आयन उसको होल्ड करने का काम करता है। मेटल आयन के साथ साथ में जो lysine, this is amino acid, arginine this is another amino acid. तो ये पूरे के पूरे एंजाइम में जो लाइसिन और आर्जिनिन, ये भी एमसीक्यू का सवाल है, मैं अभी लास्ट में आपको बताऊंगा। Lysine and arginine residues on the finger domain also helps to stabilize the pyrophosphates, and through stacking interaction, the tyrosine residues attached to the finger to hold the DNTP and the place of catalysis. यहाँ पे तीन तरह के आपको एमिनो एसिड का नाम बताया गया हुआ है, जिसमें लाइसिन जो है, लाइसिन एंड आर्जिनिन, आर्जिनिन ये दोनों क्या काम करते हैं, जो पायरोफॉस्फेट निकल रहे होते हैं उसको होल्ड करने करके, होल्ड करके और उसको स्टेबल करने का काम करते हैं, रोकते हैं, क्योंकि इनका अभी भी टूटना बाकी है। अगर फॉस्फेट और फॉस्फेट है तो ये हाई एनर्जी बॉन्ड्स जब टूटते हैं और इससे भी जो एनर्जी निकलती है वो भी यूज किया जा रहा होता है replication में। तो सिंपल अगर ये दो फॉस्फेट्स, अगर ये दो फॉस्फेट्स यहाँ से गायब हो जाएंगे तो फिर समझिए कि replication को कंप्लीट होने के लिए जितनी अमाउंट ऑफ एनर्जी की जरूरत है वो आपको नहीं मिल पाएगा। मैं आप लोगों को फिर से अनम्यूट कर रहा हूँ सारे बच्चे, अगर, अ, ये है, अगर किसी को कुछ जरूरत होगी पूछने की तो you can ask the question.
ठीक है, तो यहाँ से जो दूसरा वाला जो आयन है वो क्या करते हैं कि बीटा और गामा जो फॉस्फेट्स हैं जिनको टूटने के बाद निकल जाना चाहिए था, वो उनको होल्ड करके रखते हैं, क्योंकि अभी बीटा और गामा दोनों फॉस्फेट का भी टूटना बाकी है, अभी तो वो सिर्फ अल्फा से अलग हुए हैं। बीटा और गामा फॉस्फेट का भी टूटना जरूरी है ताकि उससे निकलने वाले एनर्जी भी replication में यूज की जा सके। तो इसके लिए जो बीटा और गामा फॉस्फेट्स को, पायरोफॉस्फेट्स को जो होल्ड करने का काम होता है वो लाइसिन और आर्जिनिन रेसिड्यूज का होता है, और ये finger, F I N G E R, finger domain में पाए जा रहे होते हैं। यस और नो?
Yes Yes, sir.
Yes, sir.
ठीक है, साथ ही साथ में, साथ ही साथ में जो आपके डीएनटीपी हैं, जो आपने पॉलीमराइजेशन के लिए डीएनटीपी को चाहिए, तो ये भी होल्ड होना चाहिए, क्योंकि अगर ये, ये तो फ्लूइड की तरह आया हुआ है यहाँ पे ना, पानी की तरह तैरते हुए आया है और जो करेक्ट है वो बाइंड किया, नहीं तो हट गया।
Yes.
तो फ्लूइड की तरह जो आ रहे होते हैं उसमें tyrosine residues, another tyrosine residues हैं जो अनदर एमिनो एसिड जो अपकमिंग न्यूक्लियोटाइड को अटैच करने में और पॉलीमराइजेशन में होल्ड करने का काम करते हैं। यानी अगर आप समझिए कि यहाँ पे आपको एक हाथ लगा करके, एक हाथ लगा करके इसको पॉलीमराइजेशन करना है, तो समझिए कि tyrosine is the, uh, tyrosine is the amino acid which is working as a hand to hold the nucleotide. इस न्यूक्लियोटाइड को होल्ड करने का काम टायरोसिन का है, जबकि इन दोनों को होल्ड करने का काम जो हैंड है वो आपके लगभग लाइसिन और आर्जिनिन एमिनो एसिड का होता है। यस और नो?
Yes, sir.
ठीक है, मैं इसको जरा सा सेव कर दे रहा हूँ इस स्लाइड को, आ, क्लास के बाद में मैं इसको ग्रुप में आपके भेज दूँगा। ठीक है, so these are the information, set of information जो आपको बताया गया कि apart from polymerization part, these are the topics जो आपके साथ साथ में एग्जैक्ट एंजाइम के मॉलिक्यूलर इवेंट पे हो रहे होते हैं। यानी कौन-कौन से न्यूक्लियोफिलिक अटैक के लिए कौन सा रिक्वायरमेंट होता है, मेटल आयन का क्या काम होता है। मैंने भी शुरू में गलती से बोल दिया कि टू मेटल आयन का काम मास्किंग करना है, पहला मेटल का आयन का काम होता है, बहुत दिन हो गया इसलिए दिमाग से उतर भी गया। पहला मेटल आयन का काम होता है डीप्रोटोनेट करना, ठीक है, यहाँ से प्रोटॉन या हाइड्रोजन को रिमूव करना होता है। सेकेंड मेटल आयन का काम होता है कि दोनों को स्टेबलाइज करना या फिर कोऑर्डिनेट निगेटिव चार्जेस, इनके निगेटिव चार्जेस को कोऑर्डिनेट करना होता है। साथ ही साथ में कुछ लाइसिन और आर्जिनिन है जो इनके फिंगर डोमेन के लाइसिन और आर्जिनिन है जो आपके ए आर जी, ये एमिनो एसिड्स होते हैं जो इन पायरोफॉस्फेट्स को होल्ड करने का काम करते हैं। साथ ही साथ में टायरोसिन होते हैं जो आपके अपकमिंग न्यूक्लियोटाइड को भी होल्ड करने का काम कर रहे होते हैं तब तक जब तक पॉलीमराइजेशन कंप्लीट ना हो जाए। यस और नो?
Yes sir.
Yes sir.
Okay. <clears throat> जब मैं ये वीडियो भेजूँगा तो इसको रिपीटेडली जरा सा चला करके इस वीडियो को देखना, ठीक है। यही चीज आगे में दिखाया जा रहा है कि लाइसिन और आर्जिनिन जो होते हैं वो आपको, आ, पायरोफॉस्फेट्स को हेल्प कर रहे हैं, जबकि यहाँ पे जो टायरोसिन है वो आपके, आ, टायरोसिन है वो आपके इसको हेल्प कर रहा है। Now you can see that कि यहाँ एनिमेशन में आप देखेंगे कि न्यूक्लियोफिलिक अटैक होते ही ये जा करके फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड का सिंथेसिस कर चुके हुए हैं। Now these two pyrophosphates are left behind, yes और no? These two pyrophosphates are left behind, जहाँ पे अब ये चाहें तो यहाँ से निकल सकते थे, लेकिन मैंने क्या किया कि ये क्लीवेज होना अभी भी बाकी है, जिसकी एनर्जी को वापस से पॉलीमराइजेशन में यूज करना है। So these two phosphates cannot escape from the enzyme before it has been broken down into two inorganic phosphates. तो यहाँ पे आप टायरोसिन से लेकर के सबका स्ट्रक्चर का स्टेबिलिटी देख लीजिए। मैं इसको भी सेव कर दे रहा हूँ ताकि आपको अगले इसमें भेजा जा सके। Now we have left with one and half minute, देखते हैं कि इसमें ये कितने टॉपिक आपके कंप्लीट हो रहे हैं। Now you can see that कि the overall process that is taking place, the finger domain associates with the template region. 90 degree turn of the template help to avoid the confusion, uh, in the active site. तो ये जो आपका एक्टिव साइट है एंजाइम का, वो बता रहा है कि 90 डिग्री जो पेरेंटल स्ट्रैंड होते हैं वो बिल्कुल मुड़े हुए होते हैं, ताकि आपको ये पता चल सके कि एक्चुअली में फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड या जो नया एक सिंगल, अ, यहाँ पे आप इसको जूम कीजिएगा तो पता चलेगा कि 90 डिग्री घूमने से सिर्फ एक ही एडिनिन, सपोज कर लो ये गुआनिन है, ये साइटोसिन है, थायमिन है, इससे क्या होता है कि सिर्फ एक ही न्यूक्लियोटाइड यहाँ पे प्रोजेक्शन में दिखाई दे रहा होता है। समझ में आएगा? यानी अगर आप एक्टिव साइट पे रखे हुए हैं तो यहाँ पे तो दो तीन न्यूक्लियोटाइड दिखाई दे रहे हैं ना, यहाँ पे है या नहीं?
Sir.
ठीक है, लेकिन अगर आप डीएनए के पेरेंटल स्ट्रैंड को 90 डिग्री मोड़ दीजिएगा तो सिर्फ एक ही न्यूक्लियोटाइड यहाँ दिखाई देगा जो एक्टिव साइट में है, और आपको इसके हिसाब से थायमिन को ऐड करना। फिर इसके एक्टिव साइट में एक और एक बेंट तैयार होगा तो अगला न्यूक्लियोटाइड सिर्फ दिखाता है। तो 90 डिग्री टर्न का वैल्यू यहाँ पे दिखाई। ये क्लास यहाँ खत्म हो रही है, हम लोग एक और सेशन के लिए बैठते हैं, होगा?